भलाई के लिए दुख उठाना किसी के साथ ऐसा हुआ है कभी कि आपने किसी की भलाई की है किसी के जीवन में अच्छा किया है और आपको उसकी वज़े से निंदा सेहनी पड़ी हो या आपको उसकी वज़े से दुख उठाना पड़ा हो किसी के साथ हुआ होगा, जरूर हुआ होगा, किस किस के साथ हुआ है कभी ऐसा, आपने अच्छा किया, आपने भला किया, लेकिन इस भलाई के बतले आपको अच्छा ही नहीं मिली, आपको तारीफ नहीं मिली, आपको सराहना नहीं मिली, भलाई करने के बाउसूत भी आपको को दुख का सामना करना पड़ा ऐसा होता है और हम ऐसी दुनिया में जीते हैं ऐसी दुनिया में रहते हैं पत्रस के समेंपर भी और आज के समेंपर भी पत्रस हम लोगों को क्या हो रहा है तुम्हारे साथ अन्याई हो रहा है तुम्हारे साथ बुराई हो रही है तुम माच में भलाई करते रहना है चाहिए तक बले ही तुम्हें भी क्यों न उठाना पड़ें भलाई करना यहां ** भलोखें की लिए दुख्रोटरा करें करना है और यह बलाई के लिए जो एक भला जीवन जो इक भलाई बाला जीवन जो हमें जीने के लिए बत्र स्प्रेडिक करता है वो सच में दिखता कैसा है पर आज के अंदर पांच बातों को बताता है ये पांच वो बाते हैं जो एक भले जीवन को प्रदशित करती हैं पांच वो चीजे कोई सी हैं भला जीवन एक अच्छा जीवन कैसा दिखता है पर आठ पढ़िए लिखा है अंता है सबके साथ एक मन कृपालू भाईयों से प्रेम करने वाले दयालू और नम्रमन अलेलुए इस बाध में पर आठ में पांच बाते हम देखते हैं सामने भी स्क्रीन पर आपके आगया अंता सबके साथ एक मन कृपालू भाईयों से प्रेम करने वाले दयाल और नम्रमन यह हैं वो चीज़ें जो एक भले जीवन को आकार देती जो हमारे अंदर मस्य की छवी को उत्पन करती है अलेलुए यह वो चीज़ें जो हमारे जीवन म होनी चाहिए जो पहला भाग है अंता सबके साथ एक मन सबके साथ एक मन हम जितनी महने यह यहां पर बैठे हुए है मिल्ग घुमन हो पाना मिज़ं कि समभव्ल है क्या का आधी हम तक मुस्किल है लceptions अलग अलग लोग है हम अलग अलग सोचते हैं अलग अलग हमारा दिश् हम रहते हैं एक होगाना मुश्किल है एकता की बात हो रही है हमारे बाईयों के साथ में एकता होनी चाहिए लेकिन यह एकता नहीं देखने को मिलती क्योंकि सब के अपने अपने मन हैं सब के अपने अपने मन हैं सब की अपनी अपनी सोच है लेकिन पतरस कह रहा है सब के साथ तुम्हें एक मन होना है हमें एक मन कैसे हो सकते हैं पहला कुरुंति दोस्वला में इसे ऐसा लिखा हुआ है हम सब तुम्हें मसी का मन है अगर हमें एक होना है हमें एक मन होना है तो हम साधारण रिती से संसारिक मन के साथ में एक मन कभी नहीं हो सकते अगर हमें एक मन होना है तो हमारे अंदर मसी का मन होना चाहिए हललुया क्या होना चाहिए मसी का मन होना चाहिए मसी का मन जब हमारे अंदर होगा मसी का मन मतलब मसी के चरित्र का मसी के प्रेम का मसी के वेवहार का अनुशरन करना और जब मसी का मन हमारे अंदर होगा वो हमें सामर्द देगा सब के साथ एक मन होने के लिए अलिलुया अगर हम प्रभु से सच में प्रेम करते हैं अगर हमें सच में प्रभु येश्व मसी का मन है तो हम कभी भी एक मन होने में मसी के सिधांतों में मसी के चरित्र में मसी के वेवार में एक मन होने में हमें कभी कट्विनाई नहीं होगी संसारिक मन के साथ हम एक नहीं हो सकते सब के साथ एक मन कृपालू भाईयों से प्रेम करने वाले दैयालू और नम्बर बने नम्बर बने हिस हमें मुझी लगता है कैसे हम आप चीजों को अपने जीवान पर लेजिए हैं कि हमारे मातों हरा कुंछ बहुता है पने ऊच्छा भी करते हैं तो लोग अन सब हैu उसके जोंको बुरा जीवन में इस संसार वर्तमान संसार में जिसमें रहते हैं कैसे हम इस प्रकार का जीवन हम जीए कि हमें यह याद रखना है हमने पहले ही अध्याई में पहले ही वचन की अंदर कुछ बातों को सीखा दो वह बाते क्या थी पिता परमेशर के द्वारा हमें चुना गया है पवित्र आत्मा के द्वारा हमें अलग किया गया है प्रभयेश्य मसी के लहु के द्वारा हमें शुद्ध किया गया है हमें अलग किया गया है इस संसार से इस संसार के ज्यान से इस संसार के विच्शार धारा से हमें अलग किय गया हम अलग किये हुए लोग है अलेलुया और अब हम जो जीवन जीते हैं उस पुराने जीवन से भी हमें अलग कर लिया गया है अब जो हम जीवन जीते हैं हम वो एक नया जीवन जीते हैं जो बसी के द्वारा हमें प्राप्ट हुआ है अलेलुया और उस प्राप्ट उस न नया जीवन कैसा दिखता है वो नया जीवन ऐसा दिखता है सबके साथ एकता कृपा करना दूसरे अनुग्रे दिखाना है क्योंकि आपने अनुग्रे पाया है अनुग्रे दिखाने वाला जीवन जीवन भाईयों से प्रेम करने वाला जीवन अब यह भाईयों सब जब इस्त हीविजमित होना चाहीं बाहर नहीं करना है कहा हमें भाई से प्रेयम करना है चर्च के अंदर हमारे विश्वासी लुसी generating ऑणों से भी और हमें नम्र बनना है हमारे दर घमर ना हमारा प्रभू नम्र प्रभू जिसकी पहचान को हमने पाया है जिसने हमें नया जीवन दिया है जो अब हमारे जीवनों में हमारे रित्यों में रहता है अलेलुया वो नम्र बर्वेशर है अलेलुया जो जो नई पहचान और नया जीवन जो हमने पाया है इसके अनुसार प्रभो की सामत में चलते हुए हम इन चीजों को अपने जीवन में लागू कर सकते हैं इन चीजों के अनुसार इन बातों के किरपालू, बाईं से प्रेंट दरने वाले, दयालू, नब बने, आललुया, याद रखिए, हमने ये चीजे बाईं है, प्रहु से हमने बाईं है, जो हमने सेथ में मिला है, वो हमें सेथ में देना है, जो हमें मुफ्त में मिला है, वो हमें मुफ्त में लोगों को देना है, प कि जब तुम इस संसार में जो तुम्हें डुक देता है परिशान करता है तुम्हें मारता है तुम्हारे साथ अन्याय करता है उनके बीच में तुम्हें भलाई वाला जीवन जीना है भलाई करते रहना है अलेलुया और दूसरी बात वो बोलता है पदले की भावना नहीं रहे हैं एक सारीरिक मनुश्य के अंदर विल्कुल वो भावना आएगी कि इसने मेरे साथ ऐसा किया तो मैं इसके साथ ऐसा ही करूँगा बदले की भावना बदला लेना लेकिन पत्रस सिखाता है बदले की भावना नहीं रखनी है नो मैं कह लिखता है बुराई का बदला बुराई से न दो न गाले के बदले गाली दो पर आशीश ही दो क्योंकि तुम इसी अभी प्राई से बुलाए गए हो कि उत्तरा दिकार में आशीश प्राप्त करें बुराई का बदला बुराई से मत दो बदले की भावना हम अपने अंदर ना रखे इस जगत में ये संसार ऐसा ही है बार बार आपके साथ में विस्वास के कारण या आपके अच्छे काहों के कारण आपके साथ में बुरा बरताओं होगा बार बार होगा लेकिन प्रभू के लोग हम अलग किये में लोग हैं सुद किये में लोग हैं हमारी प् के साथ करें बुराई का बदला बुराई से मत दीजिए बदले की भावना नहीं रखनी है प्रभु का वच्छत कहता है बदला देना बीरा काम है किसका काम है परमिश्टर का काम है परमिश्टर का कार परमिश्टर को ही करने दें तो उसमें ना फसे आपको भलाई करनी है और वो आपको बदले की भावना नहीं रखनी है इस संसाह में बार बार ऐसे पूद तरकर हमारा मन अमारी आत्मा करड़ी हो जाती है तो हमारी हम्दर बदले की भावना आ जाती है अगर आप दूसरा अध्याय पत्रस का दूसरा जाय किस बचने अगर पढ़ोगे तो देखी कहले खाऊए प्रभूयेश मसी के लिए तुम इसी अबिप्राश से बुलाए वाई हो क्योंकि मसी ने भी तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए एक आदर्स रखा है जेक उदार रिख लखा है कि तुम भी उसके पद चीनों पर चलो उसने ने कोई बाप किया और ना उसके मूँ से चल की कोई बात निकली अलेलुया उसने कोई बात नहीं किया और ना उसके मूँ से चल की ढोखे की कोई बात उसके मूँ से निकली उसने गाली सुनते वे गाली नहीं दी और दुख सहते वे धंक्या नहीं दी पर अपने आपको उसके हाथ सौप दिया जो धार्मिक्ता से म्याई करता है अलेलुया बुराए का बदले की भावना नहीं रखनी है प्रभु येश्व मसी ने हमारे साबने एक आदर्स रखा है लिखा है इसने गाली सुनते में किसी को गाली नहीं दी अन्या के सहते हैं किसी साथ उसने अन्याई नहीं किया लेकिन अपने आपको परमेश्र पिता के हाथ में सौप दिया इसके हाथ में सौप दिया अपने पिता परमेश्र के हाल तुमें अपने आपको उसने सौप दिया जो धार्मिक्ता से न्याई करता है अलिलुया अलिलुया पर्मिश्ら का कार यह पर्मिश्र का कार ये सिर्व झार है हम सिर्फ वही करें बदले की बाँणा न रखें बदला ये नए पर्मिश्र का का कारे है। लेकिन हमारा जीवन कैसा होना चाहिए क्या बोलता है पोलसी वात है प्रभू ने हमें चुना है आलेलुए बहुत धन्य और बहुती आशिस की बात है हमारे लिए उसने हमें चुना है लेकिन हमारा जीवन कैसा होना चाहिए क्या बोलता है पोलसी यहां पर इसलिए परमिसर के चुने हों की तरह पवित्र और बहुत प्रिये लोगों अपने आपको कौमल करुणा मन की दीनता नम्रता और धीर से ढाक लो अपने आपको कबर कर लो यदे किसी से जगड़ा हो जाए तो एक दुसरे की सह लोग क्या कर लो क्या कर लो बतला लो तो नहीं लिखा हुआ कर से लो कि सच में अगर प्रविशर के तुने हुए लोक हैं तो ऋसंसीलता होगी हमारे लो अगर हम सच में एक धिला एक खाली एक दोरा जीवन जीने पर वालवार रहे लोग हैं पर हमारे सहंसिंता नहीं होगी इस दिखाता है कि आप प्रभु से प्रेइल करने वाज़ा इसकी आत्मा से भरे ब्रोग है अगर किसी के साथ यदि किसी से जगड़ा हो जाए तो एक दूसरे की सहलो और माफ करो पहली बात सहलो और दूसरी बात क्या है? माफ करो क्या करो? बहुत मुस्किल है मुस्किल है? लगता है ना मुस्किल? माफ करना मुस्किल लगता है साररिक मन से अगर हम सोचें ये बहुत मुश्किल है करही नहीं पाएंगे लेकिन आपको अगर ये बात याद है और आपका रिदा इस बात को सच्छाई से स्विकार करता है कि मैं बर्विश्य का चुना हुआ हूँ मैं अलग किया हुआ हूँ मैं सुद्ध किया हुआ हूँ मेरा पुराने जीवन के साथ मेरा कोई नाता नहीं है मुझे वैसे जीना है जैसे मुझे प्रभू ये शुमसीज नगर के अंदर जीए तो आप सहल भी कर सकते हैं आप शमा भी कर सकते हैं हललुलुया क्या करो दूसरे के सहलो और माफ करो जिस तरह से मसी ने तुम्हे माफ किया कैसे जिस तरह से मसी ने तुम्हे माफ किया लीजियों के अंदर हम देखते हैं ऐसे कहता है पॉलुस की तुम तो परमेशल के क्रोध की संतान थे क्रोध तुमारे उपर प्रकट हो जाए ऐसे थे तुम नास हो जाने के लायक थे हम ऐसे लोग थे कि हमें नास हो जाना चाहिए था जैसे हमारे कर्म थे जैसे हमारा चरित्र था जैसे हमारा रिदे था जैसे हमारा मन था जैसे हमारे डिड़े थे उन सब के अनुसार हमारे उपर प्रमेश्णता प्र पुद्रे के दोरा विस वास से हमने उद्धार को प्राउत किया है उसने हमें शमा किया उसने हमें माफ किया तुम सहनो और माफ करो जिस तरह से मसी ने तुमें माफ किया तुमें भी एक दूसरे को करना चाहिए तुमें भी एक दूसरे को करना चाहिए क्या करना चाहिए आतुम को उस विकार करने के लिए पने जीवन में लाभू करने के लिए प्रब का वजन कहता है वो येश्व मसी के गुर्ड है हमारे अंदर प्रब येश्व मसी के गुर्ड होने चाहिए अलेलुया अलेलुया येश्व लोगों को हमारे जीवन से येश्व की छवी दिखने चाहिए हम जहां पर भी जाए हम स्कूल जा रहे हैं बच्छे हम जोग कर पे जा रहे हैं हम अपने पडोसियों से बिल रहे हैं हम कहीं पर भी जा रहे हैं हमारे प्रभु येश्व मस्तिकी छबी दिखनी चाहिए प्रेम करने वाले शमा करने वाले नम्र ये हमारी पहचान हो यह क्या हो हमारे यह हमारे पहचान होनी चाहिए अलिलुया बतले की भावना ना रखें किसने नेट सेंट और जिम इलियट के बारे में सुना है नेट सेंट और जिम इलियर दोनों अच्छे विस्टनरी साती थे और इसके साथ में तीन लोग ओर थे जो एकवाडोर नामक जाती थी जंड़ी लोग दिस जंड़ी लोग के लोगों के बीच में नेट सेंट और जंविलेट्थ और इनके तीन मिस्तरिष साथी थे वो और जंब उलियकी बैंति रेचल सेंट और जेविलेट्ट्षाइन की पत्नी थी अरिब यह लोग एकवारडोर में जाते हैं एक ऐसी जगह जो चारों ओर से जंगल से गिरी हुई है और होराने जाती के लोगों के बीच में ये सूसमाचार की सेवा करने के लिए वहाँ बन गए ताकि वो भी पर्मेशन के स्वाद को चक सके, पर्मेशन को वो जान सके उन लोगों के बीच में जाते हें जिन लोगों का बाहरी मनुश्यına से कभी कॉंटक्ट ही नहीं हुआ बाहरी मोगों को जिनुन देखा ही नहीं और ऐसे खदरनाग ऐसे क्रूर लोग कि आपस में लड़ते रहते थे कोई दया नहीं कोई प्रेम नहीं आपस में ही यह दो गुरुप थे आपस में एक दूसरे को बात दे रहते थे इन लोगों के बीच में ऐसे ख़दरला लोगों के बीच में नेट सेंड चिमेलियर और इनके जो तीन मिसने साथी और रेचल सेंड और एलिजाबेत यह जाते ही जंदर में समाचा की सेवा करने पे लिए और एक दिन ऐसा आता है कि यह उन लोगों के पीच में पहुंच जाते हैं एक लंबे संगर्ष के बाद में दो तिन लोगों से कॉंटेक्ट हुआ इनका इनको लगा कि अब ठीक है अब हम लोगों से मिल सकते हैं और एक दिन 1956 में थी कई सारे लोग आए इन्होंने सोचा अरे बहुत अच्छी बात है और यह लोग हमारे पास आ रहे हैं अब इनको आप प्रभू के बारे में बताए जंगल के बीच में है एक बढाई का काम करने के लिए क्या था लोग नोगे इनके पांस में और यह लोग जयाए बांने सना सुमार्य को कि क्या तरने गए थे लोग क्या तरने गए थे इस सुमाचार सुनाने के लिए लेकिन क्या हुआ हैं के साथ इनको अपनी जान गवाने पड़ी उन्होंने भारों से इनके सरीर को बेदी आपको पता है जब वह जंली लोग जिनकी बीच में इस समाचार सुनाने गए थे वो जब इनको मार रहे थे एक-एक करके इनमें से एक की पास एक गण थी एक बंदूख थी अपने सुरक्षा के लिए उनकी पास इन बंधूग थे और उनके वो अपने पास ही रखते थे जनली जानों को डराने के लिए होगा या कैसे लेकिन जब लोग उन्हें मार रहे थे जिसके पास वो बंधूग थी जिसके पास वो गं थी उसने निकाल कर वो उनको मार सकता था लेकिन उसने नहीं मारा उसने नहीं मारा बतले की भावना ना रखेंगा जिसके पास गंथी वो बन उसके हाथ में ही थी लेकिन जब उसके छाती में वो भाला मार गया उसने सामने वाले रेक्ति के उपर गोली नहीं चला इसको नहीं मा पांचों के पांचों मर गए उस दिन लेकिन रेचल सेंट जो नेट सेंट की बेहनती और एलिजाबेट इन दोनों ने उस सेवा को जारी लखा जिनों पर शुरुआत की थी ये लोग एक साथ जंगल के अंदर थे लेकिन रेचल और एलिजाबेट दूसरी जगह पर थे जब इनको मार दिया गया कई दिन के बाद जब इनको पता चला तो रेचल समझ गई कि कुछ घटना घट गई है रेचल ने और एलिजाबेट की उस ताइम के दस महीने की बेटी थी सोचिए जंगल के अंदर हो रह रहे थे और कोई चोटा मुटा कोई ऐसा जंगल ही जिन में आज कल हम लगडिये लेकर आते हैं वो खुखार जगए दस महीने की बेटी थी उसके पास हुआ है दोनों ने काम को जारे रखा सेवा को जारे रखा सुसमाचा सुनाना जारे रखा और इतने ऐसा आया एलिजाबेट ने और रीचल सेंट ने दोनों ने मिलकर उन लोगों क वीच विशु समाचा सुनाया और जंगली जाती कि लोगों का जीवन बदल गया अलेलुया क्या हो गया जीवन बदल गया उन्होंने भलाई अपने जीते जीतों नहीं देखी लेकिन बाद में उनकी दयाने जो उन मिस्णरियों की अंदर थी उनके प्रेम का प्रतिफल ये वक्तिस्मा एकवाडूर में उस जंगल के अंदर हुआ और आपको पता है उसको उन बच्चों का बदल करने वाला कौन था वही वेक्ति जिसने नेट सेंट को जान से मारा था उसी वेक्ति ने नेट सेंट के भांजों को रेचल के दो बेटों को अपने हाथ से बदल दिया कि वो उस समय तक एक अच्छा अगुआ बन गया था एक पास्टर बन गया था आलेलुया आलेलुया और आज बहुत अलग रीती से वहाँ पर प्रभू का काम हो रहा है सब कुछ बदल चुका है वो जाती जगली जाती के लोग का जीवन बदल गया है रहने का तरीका बदल पक्ल Seal Diamond अबसीं की व्योवत्ता के लिए है था कि बदले की वावना से उस दिल अगर उनको उनके उपर दोलि कला दी जाती तो क्या ये परिवर्तन की उमेद की चा सकती थी vaccine पदाएए क्य जा सकती थी क्या में नहीं किया सकती थी नहीं behaviors कि बंद्ले की बहना मत रहेए जिस संसार में हम रहते हैं कि ऐसा ही है हम अच्छाई करेंगे हमें मार मिलेगे हमें दुख मिलेगा लेकिन याद रखिए हम प्रभु के लोग हैं प्रेम करने वाले लोग और प्रभु के प्रेम का प्रचार करने वाले लोग हमारा रवया वैसा ना हो जैसे हमारे सामने वाले व्यक्ति का है बलकि हमारा रविया ऐसा हो कि सामते वाला व्यक्ति जो हमारा विरोध करता है वो हमारे अंदर प्रभी इश्यो के प्रहीं को देख पाए इन जो ये लोग थे इन लोगों के अंदर एक बहुत गहरा पश्चता उत्पन हो गया जब इनोंने देखा कि रे वो लोग तो हमारे भदाइ के लिए आए थे वो लोग जो आई थे वो थो हमें बचानी के लिए आए थे हमारे अच्छा करने आए थे लेकिन हमने उने मार दिया उस प्रश्चताप ने उनको इतना भेर लिया कि जब रेचल और एond 109 के के काम में पड़ा प्रभु की सापर्त ने इनको क्योंकि वो नम्रत हो गए प्रभु के आत्मा ने उनके जीवन को बद रहें कि अलेल्या में चाहे हमारे सी चाहिए हम अणूकल अप्रिसिदी जो या ना हो बस ही आद लखना हम प्रभु के लोग हैं हमारे साथ हम्याई होगा हमे सेहना बड़ेगा प्रभु का प्रेंद दिखाना का भिना चोड़िये बदले की भावना मत रखिये और जब हमने ये फुलुशियों का वज़न पड़ा है इन सब बातों से अधिक अपने आपको प्रेम से धाक लो बदले की भावना से बाहर निकलना, सहन करना, माख करना आसान नहीं है लेकिन जब हम प्रेम से धाक लेंगे अपने आपको, तब हमारे लिए ये ही आशान हो जाएगा क्योंकि हम अपने सापने वाले को प्रभी येश्व मसी की दृष्टी से देखना शुरू कर देगे प्रभी येश्व के नदरी से देखना शुरू कर देगे कि नृट प्रेंफ से पने आप O DENNIS नो गुरूश्य तीन बाराश window में सब्सेदर और लाप कर Renner आपद कु को यह न को पतिओंपर त्या क्युवरत्ति वें वहावağıत करना है वहाव पर पहत्र प्रेम के लिए जो चार सब्द है उनमे से एक सब्द को इस्तेमाल करता है अगापे अपने आपको हमें अगापे प्रेम से ढग लिना है अगापे प्रेम में समर्पन की भावना होती है अगापे प्रेम उससे भी किया जा सकता है जो हमारे प्रेम के लायक भी नहीं है अगापे प्रेम में माफ करने की भावना होती है अब अगापे प्रेम में सैन करने की भावना होती है अपने आप उस प्रेम से ढाक लिजिए अगापे प्रेम से प्रमयेश्चुमस्ती ने हम सबसे अगापे प्रेम किया है कैसा प्रेम किया है अगापे प्रेम किया है उस प्रेंग से हमें अपने आख में रहा है दस से बारा पड़ जग हम पढ़ते है पत्रस यहां पर भजन चोंतिस के पड़ों को यहां पर उद्रित करता है यहां पर लिखता है बजल 34 को अगर आग पढ़ोगे तो सेही यही बातें वहाँ पर लिखी हुई है यूंकि जो जीवन की अपिलासा रखता है और अच्छे दिन देखना चाहता है अपने जीव को दुस्टता की बातों से और अपने होटो कुछल की बातों से बातें बोलने से रोके रहे वह दुस्ट की बातों से फिर करभलाय करें और शांती को तून कर उसका पीछा करें जो जीवन को अच्छा देखना चाहता है जो जीवन को अच्छाई से देखना चाहता है वो क्या करें वज़न आठ पे हमने जिन बातों को हमने देखा वो सारी बाते हमारे जीवन में हो उसी ओर यही सारा कर लहा है चोंतिस भजन की सब्दों को हम यहां बन पाते हैं और उसे अगली बात भलाई के लिए उत्सुक रहना है भलाई करने के लिए उत्सुक रहना अमारे अंदर रोजसां होना चाहिए उत्सुकता होनी चाहिए मुझे करना है मुझे भलाई की काम कर ले है हमारे इंदर कुछ सुथा होनी चाहिए तीरा वचे में हम इसको पढ़ते हैं यति तुम अपने आप को भलाई के लिए उत्साधी प्रमानित करो क्या करो प्रमानित करो उत्साही इसके लिए भलाई के लिए अगर तुम अपने आख को બलाई के लिए उत्साही प्रमानित करो तो तुम्हें खानी पहुंचाने वाला कौन है पत्रसिया पो कहना चाहर है कि जो बलाई करते है जादा तर उनके साथ बुरा नहीं होता है जो भलाई करते हैं, उनको जादा तर उनको हानी पहुंचाने वाले लोग नहीं होते हैं, जो अच्छे काम करते हैं, किसी हम तक सही है, लेकिन जिस दुनिया में हम रहते हैं, वो पाप से भरी हुई है, कैसी है, पाप से भरी हुई है, जिस दुनिया में हम रहते हैं, वो और यह दुनिया जो इस संसार में रहती है वो खोई हुई है अगर हम इसमें अच्छाई भी करेंगे तो भी हमें दुख उठाना पड़ेगा यह बहुत कम होता है कि हम अच्छाए करें हमें अच्छा रिस्पोंस मिले हैं हमारे तारीब करें लेकिन इस संसार में हम अच्छा भी करेंगे तो हमें दुख उठाना पड़ेगा नेटसेंट, जेमेलियर्टि के बारे में हमने जो उधारन दीखा और इस दुनिया का इस जगत का सबसे अच्छा व्यक्ति संसार का सबसे अच्छा व्यक्ति जो भलाई करता था जिसने फ्रेम किया जिसने लोगों की भावनाओं को समझा जिसने लोगों की जरूरतों को समझा इस दुनिया ने उसको भी कुरूस के ओपर ड़ा दिया इसको प्रभ mendश्व सेको इसको भी कुरूस के ओपर ड़ा डिया इस Prophet के सबूँ से भलाई करने के लिए हमें तशजुक रहना है चाहे हमारे सामने कैसे भी प्रस्ति क्यों नहुंग situation के कारण प्रस्तितियों के कारण अच्छाई करना मत छोड़िए हमें लोगों से अच्छा प्रतितन मिले या ना मिले लेकिन आप याद रखिए परमेशर के लिए परमेशर के पास आपकी भलाय किये हुए सब चीजों के लिए एक बहुत बड़ा परिनाम है बहुत बड़ा फल है इस संसार में आप उमिद्बत कीजिए कि अगर मैं अच्छा करूँगा तो मुझे अच्छाई मिलेगी मेरी तारीफ होगी मेरी वावाई होगी संसार से तारीफ की इच्छा प्रत कीजिए परमेश्र के पास आपके द्वारत की बहुत ही अच्छा प्रती पल है प्रभु से हम इच्छा करें प्रभु की और उन आशिशों की और प्रिध्यान को हम लगा के रखें अलेलुया तो इस अंसार में तो उठाना पड़ेगा इसलिए अगले ही पत में वो कहता है बलाई के लिए कष्ट सेहने के नहीं त्यार रहे हैं असारे दुनिया से अलग सारे संसात सारे नितियों से अलग सारे नियुमों से अलग प्रभु का दिया हुआ ये जीवन में और हमारे प्रभु ने ऐसा जीवन जिया है हम ऐसे नहीं कह सकते कि इस संसार में पहले किसी ने तो ऐसा किया नहीं मैं कैसे कर सकता हूँ प्रभु ये श्मसी देह में रहते हुए मनिश्य की देह में रहते हुए उनों ने ये जीवन की संसार के अंदर जिया है ऐसा जीवन इस दुनियां के अंदर जिया है ऐमललुया Usva काम करते हो तूं अच्छी काम करते रेम काम करते हो फिर भी तुमक्त होता है तो तुम है थन्य हो तुम आशिशित लोग हो क्या हो धन्य का मतलब यहां पर है आशिश वाइवे लोग तुम अच्छाई करते हो बलाई करते हो तुम अशिश वाइवे लोग हो परमेशन ने हमें इस जीवन में भी आशिश दी है और परमेशन आने वाले जीवन में जीवन भी हमें आचीर देने वाला है अलिलूब्या इस जीवन में इस ने धन्य किया अामें अ सब्सक्राइब होता है बलाई करते वेशार वो कि हम धर्णाश्री से लोग हैं इस जीवन में भी और भमिश्य में जीवन हमें में में बेनेगा उच्छी हो अलोया धार्मिक्ता की जीवन जीता है तुक भी क्यों ना उठाना पड़े और जब आप धार्मिक्ता का जीवन जीएंगे अलग जगे पे आपको चुनो जीवा सा कि हमां अचय जीवन के चाथे हैं लेकिन जहांपर आप कांक उनक वह हैं पर आप को जूट बोलने के लिए मौला जाता है वहां पर आपको गलप जगे जएन करने के लिए मौला जाता है वहां-टा-उike पर आपके बरिवार की लोग विस्वास में हैं और आप लोग प्रभू के लियम के अनुसार प्रभू के बचन के अनुसार धार्मिता के साथ अपने जीवन को जीना चाहते हैं और जब आप अपने बच्चों की शादिया करोगे क्योंकि हम जाती बात को हम मानते नहीं है, हमारे बीच में कोई जाती नहीं है, हम सब मसीबे एक है, और हम निरना लेते हैं कि हम एक अच्छे विश्वासी, अगर मेरी बेटी है, तो एक अच्छे विश्वासी के साथ में उसकी साधी होनी चाहिए, वो एक अच्छा हुआ कि मेरी बेटे की साधी एक अच्छी समर्पित मसीही लड़की के साथ में होनी चाहिए मैं जाती नहीं देखूँगा एक सच्छा मास्त्विक मसी जीवन तो यही है लेकिन इसके लिए आपको दुख उठाना पड़ेगा क्योंकि आप तो विश्वास्त में हैं आप रहू के इमसाथ चलना चाहते हैं लेकिन आपके जो भाईजन है और आपके परिवार चलने हैं वो बोलेंगे देखो यह क्या कर रहे हैं यह तो गलत बात है जाक से बाहर साधी कर रहे हैं यह तो गलत बात है साधी में यह होना चाहिए था कि यह नहीं कर रहे हैं तो उठाना पड़ेगा अलग जगाव पर आप इन चीज़ों का सामना करो में आप क्यूंकि आप अच्छा काम करना चा लेकिन आपके अपने भी आपके साथ में आपको कर्ष्ट देने के लिए आ गया जाएंगे मदर टेरिसा को कौन को जानते हैं सब लोग जानते हैं मतर टेरिसा बहुत छोटे उम्बर से ही उतके अंदर प्रभु की महीमा करने का और अच्छी भक्त थी और वो नन बनना चाहती थी जो सिस्टर हम देखते हैं अपने घरबालों को बताया उन्होंने तो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया लेकिन फिर भी उसने प्रभु के साबने प्राथिमाय दुआयी कि अपने परिवार को त्यार किया और वो एक प्रभु की दासी नन कर नन बनके वो फोल्काता में आई लिए वहां पर कैंपस था और वहाँ पर वो लोग रहते थे जो शड़कों बिभीक मानते हैं किसी का हाथ नहीं है, किसी का पैर नहीं है कोई लंबे समय से बिमार पड़ा हुआ है किसी के अंदर से बगबुआ रही है, ऐसी वस्ता और मदर टेरे साथ के अंदर एक बहुत गहरा हो जाए कि मुझे इन लोगों के बीच में जाके सेवा करनी है वो वहाँ पर गई, लेकिन लोगों का एक मुखिया था जैसे ही हो गई, इन्ने बोला कि मैं आप लोगों की मदद के लिए आईगी तो वो मदर टेरे साथ को वहाँ पर गाली है ठाने पड़ी क्या खाने बड़ी, क्या करने नहीं थी, अच्छा ही करने थी लेकिन वहाँ पर बोला तुम चली जाओ यहां से तुम निकल जाओ हमें नहीं चाहिए तुम्हारे बहलाई, लेकिन मदर टेरे साथ नहीं वहाँ पर उनकी बहलाई करना शुरूर किया जो खाना उनको मैस में मिलता था, मदर टेरे साथ को, वह खुद नहीं खाती थी, वह खाना इकठा करके लेके जाती थी और बस्ती में, जो छोटे बच्चे, जो पूपोर्शन का सिकार हो रखे थे, उन बच्चों को अपने हाथ से उस खाने को पिलाती थे, अपना खाना, जो फूट मिलता था, जो खाना जो भी मिलता था, उनके लिए, और एक दिन उसने क्या कि किसी महिला को देखा, जो की व मदद क्यों करेगी, तुम तो साफ सुतरी महिला, उन příst बदो आरी हैं, तो कियासे मेरी मदद करोगी? तो उसने बुला कि मैं आपकी मदद करोगी। इसने मैनिक को बुलाया, और उउसकी साइकल को ठीक कराया, उसकी wheelchair को रुट कराया, पता है, पैसे नहीं थेए उनके बा पूरी है मैं उनके बीच में जाओं जहां पर उसको गालियां मिली जहां पर उसको बद्वाएं मिल रहे थी वहां पर मज़टेर सा सिर्वा करने के लिए जाते थे और प्रिशाडी बेची पैसे मिलें इस इन जह फिक रहा है और वैसे ही बहुत से हजारों बच्चों को उसन कारण वो उस कार्यों को करना बंद कर देती तो आज मदर टेरेसा को कोई नहीं जानता और मदर टेरेसा की कारण कोई प्रभू के पास नहीं आता बुराई के बीच में इस ने भलायके काम लोग किया। अनका इलाज क्या है नहीं की जखन पहुचती थी लोगों को बध़ू आते थी जब ऐक मंदिर में उन्हें करा मदिर बिमार लोगों को लेकर अजर स्ट्ट करकाएं मरे जोको बीमार दोती हूँ और पहुर उन्हें क कुछ लोग जिनको लगा कि हां यह अच्छा काम कर रही है मदद के लिए आते थे लेकिन वो लोग पता है बाहर से ही अंदर जाते थे और एक्टम से बाहर निकलाती थे क्यों क्योंकि उनको बद्बू आती थे जो बाहर देश से साफ सुत्रे एक अच्छे घर से आई उसको बद्बू नहीं आती थे अलेलूया अलेलूया प्रभु का प्रिंख इसली से उनके जीवन में भरा हुआ वो जानती थी प्रभु में मुझे चुना है मुझे अलग किया और सुनियों की खाओं उनको पोच्छा उनका इलाज किया फिर उसके मन में आया कि इनके लिए टेनिक बनाया जाए उन्होंने एक छोटी गाड़ी को भी खरीदा है कबाड में पड़ी गाड़ी उसको ठीक करवाया जगे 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 जाकर वो मरीशों से मिलती थी कोडिय उसे मिलती थी, उनका इलाज करती थी फ्रपॉनेंट के अंदर एक बुलाहर को दिया कि वो एक क्लीनिक को बनाए एक अच्छा क्लीनिक होना चाहिए लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे उन्होंने इस चीज़ को भी बहारा नहीं बनाये कि में पास पैसे नहीं है मैं कैसे का सरकार की तरफ से और उनको कहा जाता है कि मदर टेरेसा आपको आपको नोबिल प्राइज के लिए आपको चुना देया है बहुत कम लोगों को नोबिल प्राइज मिला था और उसके साथ में उसको पचास हजार पे किरासी मिली थी और वो प्राइज में प्राइज मिली बनाना है और उसका खर्चा है पचास रजार रुपे जिस पैंपस में रहती थी वाके फादर से उसने जाकी इस बात को साजा किया कि फादर एक क्लिनिक बनाना है इन गरीब लोगों की सहता के लिए इसने बूला कि आपका विचार तो एक अच्छाई के कारे की और कर्ष सहते वे बढ़ रही थे और प्रभू भी जब हम गुराई सहते वे अच्छाई करते रहते हैं हमारे कामों के उपर आशीश देते हैं अच्छी अच्छी बाती सुने को मिलेगी अच्छी बाती सुने को मिलेगी बुरी बात सुने को मिलेगी लेकिन फिर भी अच्छाई करना मज़ होगी हाललुया है कि प्रभू एश्ची मसी का यह कून है और हम उसके बच्छे हैं हम प्रभू के हम जीवित परवेशल के बच्छे हैं और उसका आत्मा हमारे जीवनों में रहता है हाललुया हाललुया इस सब्सक्राइब को दिया सब कुछ हुआ दुनिया चांते हैं उनको लेकिन आज भी यूट्यूब के ऊपर उनकी निंदा से भरे हुए वीडियो आपको बिल जाएंगे वो अपने लिए कभी नहीं जी वो प्रभू के लिए जी तुस्रों के लिए जी लेकिन आज भी अगर आप यूट्यूब पर वीडियो देखोगे उनकी निंदा से भरी वीडियो पड़ी हुए हैं वो तो धन्परिवर्तन करती थी लोगों का बच्छों के साथ में गलत व भलाई के काम को करना जादे रखा है अलेलुया इसलिए निरास मत हो ये जब आपके कोई निंदा करें अच्छाए के काल लगे रहिए प्रभू की ओर से इसका बड़ा बड़त्रत है अलेलुया अगे बढ़ते हैं हमी कैसे हम कर सकते हमें कैसे हमीं चीजों को कर सकते हैं हमें अपने जीवन में सारी बातों को करना है कैसे हम करें पहली बात जो है वह यह हैं परमेश्व की आशिशों को हम याद रखें जो उसने हमारे जीवनों में इसने हमें दी है जो ब्लेसिक्स जो आशिशे प्रविश मसी से हमने पाई है उनको याद रखिए अलेलोया प्रविश्व की आशिशों को याद रखिए जोदा अमने का फिर भी दार्मित्ता के लिए कर्स हो तो धन्य हो तुम लोग अलेलोया उसकी आशिशों को याद रखिए और लिखा है उनकी डाट दपट स प्रभु की आशिश को पाया है उसकी आशिश में लोग हैं प्रभु की आशिषों की ओर ध्यान दे नहुत है उसका मिला है । आज भी हम कितनी बार प्रभु का हिर्कार करते हैं। आज भी कितनी बार, हम ऐसी बाप ऐसी गलतियां करते हैं। जो परमिश्रत की विरूद्ध है लेकिन फिर भी परमिश्रत ने आज तक में छोड़ा नहीं है। प्रभु की आशिशों की और ध्यान दीजिए जो उसने आपके जीवनों में आपको दीए है अलिलुया दूसरी बात है डर्ना छोड़ दीजिए उनकी दार टपड सिचोधा अचन ही न तो भैवीत न ही तूकि हो तुम्हे डर्ना नहीं है और तुम leash डरते हैं वह हमारे वेभार को नई कती देता है हम डर्न के कारण जो हमें करना चाहिए गीब करते हैं क्योंक्य अंदर अमारे एक दर बैठा हुआ है कि तिरस्कार का डर इसानों कि घुड़ाई करो जा घर्वार की तरफ से खार किसी तरफ की टरफ से समाज की तरफ से तिरस्कार का ड़र हमारे अंदर होता है थ headache मुझे पागल कहेंगे रभ ये शुमसी को लोगोंने क्या कहा इसके अंदर तो दूस्टाक्मा है इसके परिवाद ने क्या कही तो पागल हो गया है प्रभ को सुनने को में हमें भी सुनने को में इस समास के अंदर जो डर है जो हमारे जो चीजे को ब्र हुआ कि हात में अंतरीक दर्द मुझे दर्द का डर हमें छोड़ देना है में डर से निकल दिना मांतर हो डर है हमारें अगर अभी ये करूंगा तो बहुत सारी चीजे हमारा प्रभु की हाथ में सुरक्षित है हमारा खविश्य प्रभु के हाथ में है अलेलोया तो हम दर्दा छोड़ दें तब हम इन सब बुराई के बत्दें भलाई को हम कर पाएंगे और अगली बात है प्रभु येश्य मसी को अपना आदस्ट बनाए अपना इड़ज उसके जीवन को उसके चरितर को उसके समर्परक उसके कार्यों को उसके प्रेम की बहुतायत को उसके अनुगरे की बहुत आयत तो देखी हालेलोया हालेलोया इसने कैसा दुख हमारे लिए सहा हमारी भलाई के लिए कैसा माम दुख उसने उठाया हमारी भलाई के लिए हालेलोया 18 में लिखा है मसीवी सब यहां पर पत्रस हमारे दुखों को मसी के दुखों के साथ में जोड़ता है मसी भी सब पापों के लिए सब पापों के लिए एक ही बार मर गया अधर्मियों के लिए धर्मी जिससे वहां में पर्मेशर के समीव ले आए एक ही बार मर गया पापों के लिए किसके पापों के लिए अमारे पापों के लिए अधर्मियों के लिए धर्मी कोर अधर्मी है हम लोग अधर्मी है हम अधर्मी थे हम गलत कारिक करने वाले पाप में पड़े वे हम अधर्मी लोग थे लेकिन हम अधर्मियों के लिए उस धर्मी में अपनी जान को गुर्बान कर दिया कि हम परमेश्र के समी ले जाए जाए परमेश्र बिता के नस्दीक हम ले जाए जाए हमारा बाप परमेश्र के करीम जाने में सबसे बड़ी हमारी बाधा और उसका कोई भी तरीका नहीं था कि मुझसे जो कारण प्राप्त कर सके प्रभ येश्व मसी का लहू बहना एक पमित्र मनुश्य का लहू बहना ज़र रही था जो येश्व मसी ने हम अधर्मियों के लिए उस धर्मी वेक्ति ने अपने लहू को बहाया यिश्व मसी की और अपने ध्यान को लगाए यिश्व मसी को अपना आदर्श अपना उदाहरन बनाईए अलेलुया वह सरी के भाव से तो मर गया परन्तो आत्मा के भाव से जिलाया गया और 22 में लिखा है वह स्वर्ग में जाकर कहां जाकर स्वर्ग में जाकर पिता की दाहिनी और विराजमान है पिता की दाहिनी और वो बैठा हुआ है अलेलुया और स्वर्ग दूत अधिकारी और शक्तियां उसके अधीन कर दिये गए हैं हालेलुया हमारे दुख जो संसार की अंदर उठाते हैं पत्रस हमारे दुखों को प्रभयेश मसी के दुखों के साथ में जोड़कर हमें बताता है जैसे मसी ने संसार में भलाई करते वे दुख उठाया अपनी जान को कुर्बान किया और वो पिता परमेशर के दाहिनी और जाकर विराजमान हो गया वो स्वर्ग में जहाँ पर अनंत काल की आशिशे हैं वहाँ पर स्वाम परमेशन रखने पिता के दाहिने उर जाकर विराजमान हो गया हललुया जैसे प्रभु येश्व दुखों के मद्धे अपने उदेश्य को पूरा करके मृत्यू पर विजय होकर पिता के दाहिने उर जाकर विराजमान हो गए वैसे ही हम भी परमेशन की आशिशों को उपने जीवन में पाएंगे हललुया जैसे वो मरा और उसने जीवन पाया वैसे ही हम भी इस संसार में भराई करते हैं जो उठाना पड़ेगा लेकिर हम भी प्रमेश्च मसीत की तरह है जीवन आशिश पायेंगे जिनका वाइदा आशिवन में वचन भी खिया है हललुया अनतकाल का जीवन अनतकाल की आशिशे हम पायेंगे हललुया आईए प्राचना करें कि ऐसा जीवन हमारा होने पाए